Hello student, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं चैप्टर थर्ड का example fourth. Check whether the pair of equations are consistent और not, if so solve them graphically. तो आपको ये चेक करनी है ये जो इक्वेशंस हैं कंसिस्टेंट है ये नहीं है, और अगर कंसिस्टेंट है तो उसको हमने ग्राफ बनाना है। तो सबसे पहले हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कौन कौन सी लाइन इनकंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट थी। तो कंसिस्टेंट कौन सी थी जो इंटरसेक्टिंग आती हैं या को इंसिडेंट आती हैं, और इनकंसिस्टेंट कौन सी थी जो पैरेलल होती है, और इनकी कंडीशन क्या होती है, that is A one upon में A two is not equal to B one upon में बी टू। ये हो गया आपका इंटरसेक्टिंग। को इंसिडेंट के लिए तीनों इक्वल और पैरेलल के लिए लास्ट वाला अनइक्वल होता है। तो उसके लिए हमारे पास जनरल इक्वेशन हमारे पास ये थी, that is A one x plus B one y equals to C one, A two x plus B two y equals to C two. तो यानी कि अब हमें जो दो इक्वेशन दी हुई हैं ये दो, इसको मैं जनरल इक्वेशन के साथ कंपेयर करूँगी। तो पहले मैं जनरल इक्वेशन लिख लेती हूँ यहाँ पर। तो यहाँ मैंने जनरल इक्वेशन लिख ली है और यहाँ मैंने जो इक्वेशंस आपको दी हुई हैं वो लिख ली है। तो अब हम इसको कंपेयर करते हैं। फर्स्ट वन, यानी कि यहाँ से आपको क्या पता चल रहा है, ए वन, ए वन की वैल्यू क्या है, एक्स का कोएफिशिएंट क्या है one, and B two, sorry A two, A two क्या है सेकंड की, वो क्या है टू। ऐसे ही बी वन, बी वन क्या है वाई का coefficient that is three, and C one क्या है that is constant six. Similarly B two, B two क्या होता है वाई का कोएफिशिएंट, वाई का कोएफिशिएंट क्या है यहाँ पर माइनस थ्री। याद से हम माइनस, अ, साइंस को भी हम कंसीडर करते हैं, तो यहाँ माइनस है तो माइनस भी कंसीडर करेंगे, this is minus three. And C two क्या है, सी टू है आपके पास ट्वेल्व। तो ये इक्वेशंस आ चुकी हैं। तो अब हम चेक करते हैं कि ए वन अपॉन में ए टू यानी कि one by two, A one upon में A two is equal to B one upon में बी टू क्या है माइनस थ्री। तो आगे जाने से पहले हम पहले यही चेक कर लेते हैं, वन बाई टू ये कैंसिल किया, ये क्या आ गया वन बाई माइनस वन। तो क्या वन बाई टू इक्वल है वन बाई माइनस वन के? नो। तो यहीं से आपके पास कंडीशन आ गई कि ये क्या है, ए वन अपॉन में A two is not equal to B one upon में बी टू। ये कौन सी लाइंस होती थी, ये होती थी इंटरसेक्टिंग लाइंस, और इंटरसेक्टिंग लाइंस की क्या होती थी, consistent या इनकंसिस्टेंट? इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं तो यानी कि इसके कितने सॉल्यूशंस थे, यूनिक सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन पॉसिबल है तो दैट मीन्स क्या हुई ये consistent. और अगर ये consistent है तो हमने इसका क्या बनाना है, ग्राफ बनाना है। तो ग्राफ बनाने के लिए हम क्या करते हैं, टेबल बनाते हैं। तो दो इक्वेशंस हैं, एक है आपके पास x plus three y equals to six, एक है two x minus three y equals to twelve. तो इसका टेबल बना लेते हैं यहाँ पर, इसका बना लेते हैं यहाँ पर। तो टेबल के लिए हम क्या करते हैं, तो टेबल के लिए सबसे पहले हम करेंगे let x is equal to zero, तो क्या हो जाता है three y is equal to six है तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी टू। तो when x is zero y is two. Similarly let y equals to zero, एक बार y को ज़ीरो लेट कर लो, जब इसमें ज़ीरो पुट करेंगे तो x कितना आ जाएगा सिक्स। तो y जब ज़ीरो था तो x आ गया सिक्स, ये सॉल्व हो गई। अब सिमिलरली यहाँ पर जाते हैं, यहाँ लेट करते हैं let x is equal to zero, तो जब ये ज़ीरो था minus three y equals to twelve, y equals to twelve by minus three minus four, तो जब x ज़ीरो था तो y आया माइनस फोर। एक बार हम let y equals to zero कर लेते हैं तो ये क्या आ जाएगा two x, two x is equal to twelve और x हो जाएगा सिक्स। तो यानी कि जब y ज़ीरो था तो x आ गया सिक्स। तो ये दोनों टेबल बन चुके हैं। अब हम ग्राफ बनाने वाले हैं। तो अब ये आ चुका है आपके पास ग्राफ, ये है आपकी vertical axis that is y, ये है आपकी horizontal axis that is x। तो हमारे पास क्या पॉइंट्स थे, हमारे पास एक टेबल था ये और एक टेबल था ये। तो फर्स्ट वाले टेबल था when x is zero y is two, तो प्लॉट करते हैं graph. When x is zero y is two, तो कौन सा पॉइंट आ गया आपके पास ज़ीरो एंड टू, लिख लेते हैं इसको नाम ज़ीरो एंड टू। सेकेंड क्या था, when x is six y is zero, तो y ज़ीरो x सिक्स, तो पॉइंट आ गया ये। तो पहले x लिखते हैं हम, तो ये हो गया सिक्स एंड ज़ीरो। तो ये दो पॉइंट्स आ चुके हैं, तो इसको हम ज्वाइन कर देते हैं। तो ये मैंने लाइन ज्वाइन कर दी है और इसके ऊपर हम इक्वेशन लिख देते हैं। इक्वेशन क्या थी आपके पास, x plus three y equals to six. तो अब नेक्स्ट इक्वेशन के हमने जो बनाए थे पॉइंट्स वो थे, पहले x था ज़ीरो और y था माइनस फोर, तो x zero y minus four, तो पॉइंट आ गया ये, तो लिखेंगे zero minus four. Next point था आपके पास when x is six और y ज़ीरो, तो पॉइंट यही आ गया सिक्स और ज़ीरो का। तो यानी कि ये और ये पॉइंट को अब हम क्या कर देंगे, ज्वाइन कर देंगे।
तो ये मैंने ज्वाइन कर दिए हैं। अब इसके ऊपर भी लाइन के ऊपर हम इक्वेशन लिख देते हैं। क्या थी, two x minus three y equals to twelve. तो आपने ग्राफ बना लिया है, लेकिन यहाँ पर आपका क्वेश्चन ख़त्म नहीं हुआ। उसमें क्वेश्चन में था if so solve them graphically, graphically solve करना है। तो यानी कि आपने ग्राफ तो बना लिया, सॉल्व का मतलब क्या होता है कि हमें x और y की वैल्यू चाहिए। तो x और y की वैल्यू के लिए आपको पता होना चाहिए कि जो लाइंस आनी थी वो कौन सी लाइन आनी थी, इंटरसेक्टिंग लाइंस आनी थी। क्यों इंटरसेक्टिंग लाइंस आनी थी, क्योंकि आपकी कंडीशन क्या आई थी, ए वन अपॉन में A two is not equal to B one upon में बी टू। तो इस टाइप की लाइंस के कितने सॉल्यूशंस होते हैं, यूनिक। यूनिक का मतलब एक ही सॉल्यूशन पॉसिबल है। कैसे एक सॉल्यूशन पॉसिबल है कि वो एक ही लाइन एक ही पॉइंट पे वो क्या करते हैं, कट करते हैं या इंटरसेक्ट करते हैं। और वो पॉइंट कौन सा है यहाँ पर, सिक्स और ज़ीरो, जहाँ पर x की वैल्यू आ रही है सिक्स और y की वैल्यू आ रही है ज़ीरो। तो ये है आप लोगों का आंसर। तो ये हो गया x की वैल्यू, ये होगी y की वैल्यू, ये आपका solution. Thank you, that's all for this video, and in coming days I will complete all the chapters of class 10th. So please subscribe our channel and press the bell icon so that you will get updates of our up-, upcoming videos. Thank you.